श्री गनेशाय नमहा नमस्कार दोस्तों ये राशी फल चंद्रा राशी पर आधरित है चंद्रमा मन का कारक है हमारे मन पर जो भी उथार चड़ाव आते है वो चंद्रमा की स्तिधी ले कर आती है और इस वज़े से चंद्रमा की पोजिशन हमारे रोज की जीवन को बहुत ज्यादा प्रभावित करती है और इसके according हमारा दिन अच्छाया बुरा जाता है तो आईए जानते हैं इस दिन चंद्रमा आपके लिए किस तरह के परिणाम ला रहे है दोस्तो ये दिन आपके लिए खास है जी हाँ आज चंद्रमा की पोजिशन बहुत बढ़िया रहेगी चंद्रमा इस दिन आपकी कुनली में दस्वे भाव में है ये कर्मभाव है इस दिन मान सन्मान प्राप्त होगा धन अरजित करने के लिए ये दिन बहुत बढ़िया रहेगा तो आर्थिक स्तिती और अच्छी होगी दस्वा भाव कर्म भाव है यानि नोकरी बिजनेस आपके प्रोफेशन में आपको काफी लाब मिलेगा नए मोके भी मिल सकते है काम का बोज आप पर जरूर रहेगा और उस वज़े से शायद थोड़ी एनरजी की कमी भी मैसूस हो सकती है लेकिन अन्तता रिजल्ट्स आपके ही पक्ष में रहेंगे दोस्तो एक बात याद रखे चंद्रमा कर्म भाव में होने के कारण आपको कर्म पर विश्वास करना होगा भागय के भरो से बैठने वाला दिन ये नहीं है तो आप कर्म कीजे कर्म का फल आपको अवश्य मिलेगा लेकिन अगर आप कर्म नहीं करेंगे तो फल की अपेक्षा भी नहीं कर सकते इस समय में निवेश करना अच्छा रहेगा निवेश से फायदा होने की योग बन रहे है कोई जोकिम बरा फैसला भी ले सकते हैं ये समय आपके फेवर में है साड़ी अर्चने वा सारी परिशानिया जो आपको सता रही थी वो नहीं रहेगी सारे काम आसानी से पूरे हो जाएगे सारे पेंडिंग काम पूरे करने के लिए ये समय काफी सही है अगर कोई सरकारे काम कुरुका हुआ है तो उसे जल्द से जल्द पूरा करे सफलता मिलेगी ये दिन आपके जीवन में नए रास्ते खोल सकता है आपकी तरक्की के नए रास्ते खोल सकते है बस आपको सही दिशा में कर्म करना है और खुद पर विश्वास रखना है मेहनत कर और किसी भी चीज से ना डरे समय आपके साथ हैं। कोई कडवाहट है तो वो दूर करने का ये सही मोका है। अपने शादी से जुड़े प्रस्ताव अपने माता-पिता के सामने रखने हैं तो ये समय आपके लिए सही है। दोस्तो इस दिन आपका स्वास्त अच्छा रहेगा। थोड़ी बहुत कमरदर्थ की शिकायत इस समय में आपको सता सकती है। स्वास्ते से जुड़ी समस्या आती भी है तो कोई चोटी मोटी समस्या आएगी, कोई बड़ी समस्या नहीं आएगी। तो कुल मिला के स्वास्ते के लिए ये दिन अच्छा ही रहेगा। इस दिन ब्लैक कलर का इस्तेमाल करना आपके लिए लखी साबित होगा और आठ नंबर इस दिन आपके लिए लखी रह सकता है।